गोंदिया रेलवे प्लेटफॉर्म पर सोए हुए मुसाफिर का मोबाइल चुराकर भाग रहे चोर को आरपीएफ पुलिस जवानों ने रंगे हाथ पकड़ लिया। पकड़े गए चोर के कब्जे से मोबाइल बरामद हुआ, लेकिन वो उसे अपना बताने लगा। जब पासवर्ड डालकर मोबाइल खोलने को कहा गया तो वो उसमें नाकाम रहा। ये सारा नजारा प्लेटफॉर्म पर लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो चुका है।
दरअसल मामला गोंदिया के प्लेटफॉर्म क्रमांक चार का है। यह सोमवार के मध्यरात्रि ढाई बजे कैंटीन के पास एक रेल यात्री विश्राम कर रहा था। इसी बीच उसके सामानों की टोह लेता हुआ संदिग्ध अवस्था में एक युवक दिखाई दिया। इस बीच वो संदिग्ध युवक सोए हुए यात्री का कुछ सामान चुरा कर भाग रहा था। तो पुलिस जवानों की उस पर नजर पड़ते ही उन्होंने दौड़कर उसे घेरते हुए पकड़ लिया। पूछताछ करने पर उसने अपना नाम कोहलू परतेती उम्र 45 निवासी भिलाई, जिला दुर्ग, छत्तीसगढ़ बताया। आगे पूछताछ करने पर वो टालम टोल भरा जवाब देकर गुमराह करने लगा, परंतु उसकी तलाशी में उसके पास से रियलमी कंपनी का नार्जो 30 मॉडल का स्मार्टफोन बरामद हुआ। स्मार्टफोन के संबंध में उक्त व्यक्ति ने पूछने पर शुरू में वो अपना मोबाइल बताकर आरपीएफ को गुमराह करता रहा, परंतु मोबाइल का पासवर्ड डालकर उसे खोलने में असफल रहा, जिससे संदेह और बढ़ गया। बाद में गहनता से पूछताछ करने पर उसने बताया कि 28-29 अगस्त के मध्यरात्रि में प्लेटफॉर्म नंबर चार पर एएच वेलर कैंटीन के पास सोए हुए एक यात्री की जेब से उसने उक्त मोबाइल निकाला है। इस मोबाइल चोरी के संबंध में फिरियादी यात्री सुखदेव किशन बघेल, उम्र तेईस, निवासी मुंडीपार, तहसील सालेकसा, जिला गोंदिया द्वारा एक प्राथमिकी एफआईआर दर्ज कराई गई है। इससे उक्त मोबाइल चोरी किए जाने की पुष्टि हो गई। पकड़े गए आरोपी के विरुद्ध जीआरपी थाने में धारा तीन सौ नवासी का मामला पंजीबद्ध किया गया। वहीं कोर्ट से रिमांड लेकर अब बाकी के चोरी के वारदातों की जानकारी रेलवे पुलिस जुटाएगी। जांच में पता चला है कि ये शातिर चोर है, जिस पर पहले से कई मामले दर्ज है और वो नागपुर रेलवे स्टेशन पर सक्रिय था। उल्लेखनीय है कि गोंदिया आरपीएफ पोस्ट प्रभारी विनोद कुमार तिवारी के निर्देशानुसार जब सहायक उप निरीक्षक रोशन कुमरे व अन्य दो आरक्षक वीके कुशवाहा एवं रिंकू यादव जब मध्यरात्रि में गश्त कर रहे थे, तब यह मामला सामने आया है। KESARI UJALA NEWS के लिए गोंदिया से रवि आर्य की रिपोर्ट।